Hey guys, welcome back. आज मैं सुबह सुबह उठ के रेडी हो चुकी हूँ टॉम बाबू को हॉस्पिटल लेके जाने के लिए। छोटा सा रूटीन चेकअप है क्योंकि टॉम बाबू का ऑपरेशन होने वाला है, छोटा सा ही। तो उसके लिए डॉक्टर के साथ आज सारी चीज़ डिस्कस करना है, पेपर सारी चीज़ सब टिक मार्क करना है। और साथ ही साथ में मुझे थोड़ा सा डर भी लग रहा है, पर डॉक्टर ने बोला सब कुछ ठीक है, ब्लड टेस्ट वगैरह दे दिया है, तो वो सारे चीज़ भी करना है। एट आवर्स का उसको फास्टिंग में रखना है। पेट पेरेंट्स होना ना कोई आसान बात नहीं है, बहुत बड़ा एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि इंसान का बच्चा तो दो तीन साल में बोलना शुरू कर देता है और एक पेट्स है कि जितना दिन आपके पास रहेगा वो कुछ बोल नहीं पाता है, उसका हर एक चीज़ आपको समझना होता है, उतना ही प्यार करना होता है। तबीयत ख़राब हो, कभी उसका भी मूड ऑफ हो सकता है, उसका स्टमक में भी कभी पेन हो सकता है, बहुत सारा चीज़, बहुत सारा कॉम्प्रोमाइज़ करना होता है। बट अगर पेट से प्यार है तो आप सारी चीज़ इजीली कर लोगे, क्योंकि आप सब कुछ समझ जाते हो, क्योंकि आप तो माँ बन जाते हो ना। और मैं तो हो गई मम्मा, क्योंकि मेरे पास टॉम है, टाइसन है, तो टाइसन का और टॉम दोनों का एक्चुअली दवा लेना था, दवा ले लिया, ट्रीट ले लिया, और कुछ चीज़ नहीं मिला वो ऑनलाइन मैंने ऑर्डर कर दिया था। और यहाँ पे मुझे फ्रूट्स दिख गया फ्रेश फ्रेश, तो यहाँ पे मैं इस आंटी से ले रही थी फ्रूट्स और उनको मैं पूछ रही थी कि सीज़न में क्या आया, तो ये बड़ा वाला नींबू दिखाया, तो बोला ये आया है, तो मैंने इसको ले लिया। ये एक ना बचपन में बहुत खाती थी, बहुत टेस्टी लगता है, इसमें बहुत सारा विटामिन सी है। तो मैंने बोला ओके, तो मैंने सारी चीज़ ले लिया। हमेशा मैं आप लोगों को भी बोलूँगी मार्केट में खुद जाओ, खुद अपने हाथ से फ्रूट्स लो, सब्ज़ी लो, हाथ से बनाओ और खाओ, किसी के ऊपर डिपेंड मत हो और अपना डाइट पे ऑलवेज फोकस करो, क्योंकि आपका बॉडी हेल्दी रहेगा तभी तो आप पूरा घर को देख पाओगे और खुद को संभाल पाओगे। सारे सामान ले चुकी हूँ, अब घर के तरफ जा रही हूँ। टॉम बाबू भी सो गया मेरा गोदी में, एक्चुअली बहुत थक गया है क्योंकि वो उसको सुबह सुबह मैंने उठा दिया था जिस टाइम वो सो ही रहा था। रात भर तो उतना सोता नहीं है, खाता है पीता है खेलता है घूमता रहता है पूरा घर में, और सुबह सुबह उसको बेचारे को मैं लेके आ गई। कैट्स ना बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है एंड इन्फेक्शन का भी बहुत डर लगा रहता है, एंड डॉग थोड़ा स्ट्रॉन्ग होता है। मेरा टाइसन तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत स्ट्रॉन्ग है, एंड टाइसन मेरा घर पे है तो मानो मेरे घर पे एक ऐसा सिक्योरिटी है कि मुझे कोई टच भी नहीं कर सकता है। सौ आदमी में भारी पड़ेगा because German shepherd है भाई, वो अच्छे अच्छे को बैंड बजा देता है। सो यस, टाइसन रहता है तो मुझे किसी चीज़ का फ़िक्र नहीं होता है। हाँ, जब मैं ऑफिस वर्क में रहती हूँ तब टाइसन के लिए मेरे पास हेल्पर है, वो आता है, टाइसन को खिलाता है, घुमाता है, फिर टॉम का खाना चेंज कर देता है, पानी चेंज कर देता है। और कैमरा घर पे लगा हुआ है तो मैं मोबाइल पे मॉनिटर करती रहती हूँ कि बाबू लोग क्या कर रहे हैं। फिर बीच-बीच में कॉल करके लड़कों से पूछती हूँ कि तूने टाइसन को घुमाया, खिलाया पिलाया। बस ऐसे ही करके मैं मैनेज करते रहती हूँ ऑफिस भी और घर भी और बाबू लोगों को भी। घर पे आते ही मैंने कुछ सामान ऑर्डर दिया था टॉम बाबू और टाइसन के लिए। एक्चुअली टाइसन का ना सैनिटाइज़र ख़त्म हो गया था पूरा, उसका पाँव में सैनिटाइज़र देना होता है जब भी वो बाहर से घूम के आता है, अच्छे से क्लीन करके। एंड हाइजीन ऑलवेज मैं मेंटेन करती हूँ मेरा बच्चे लोगों का। और टॉम का बहुत सारा ग्रेवी, ट्रीट, ये सारी चीज़ ख़त्म हो गया था, तो ये चाहिए था तो मैंने एक बार में सब कुछ मंगवा लिया। और टाइसन का थोड़ा सा दवा वगैरह ख़त्म था तो ये सारी चीज़ मैंने मंगवा लिया। और अच्छी बात यही है कि मुझे जाना नहीं पड़ा, क्योंकि फाइव ईयर से एक ही दुकान से सामान लेती हूँ ना, तो जान पहचान हो गया है, तो कॉल कर देते हैं तो घर पे होम डिलीवरी कर देता है। और कभी-कभी मैं जब जाती हूँ तो मैं लेके आ जाती हूँ, बस ऐसे ही चलता रहता है। तो अभी वही सारी चीज़ देख रही हूँ और इन लोगों का बिल देखते ही मुझे ना बुखार आ जाता है। और हाँ, एक इंपॉर्टेंट बात, आज जब मैं हॉस्पिटल गई थी ना, वहाँ पे बहुत सारा ऐसा केस देखा और डॉक्टर भी बोल रहे थे कि अभी एक वायरस चल रहा है डॉग एंड कैट के लिए, जिसके वजह से फीवर हो रहा है एंड बहुत सारा डॉग और कैट का तो जान भी चला जा रहा है, सर्वाइव ही नहीं कर पा रहा है। तो अपना डॉग और कैट का अच्छे से ख्याल रखना एंड डाइट पे थोड़ा सा ध्यान देना, अच्छे से vitamin, protein and vitamin C जाना चाहिए एंड अच्छे से उसको क्लीन रखना। और हाँ गाइस, किस किस के घर पे पेट्स है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और टाइसन को देख रहे हो कितना ज़्यादा खुश है, एक्साइटेड हो गया है, बिकॉज मैं आ जो गई हूँ। बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है जब बाहर से आते हैं तो बहुत एक्साइटेड रहता है कि मम्मा आ गई है। एंड आते ही मैं उसको ट्रीट देती हूँ <laughs> क्योंकि इंपॉर्टेंट है, अकेला छोड़ के जो गई थी। और टाइसन ना बहुत अच्छा एक डोगू है, बहुत डिसिप्लिन है, बहुत क्लीन रहता है, कभी भी वो ज़मीन में अपना मतलब कुछ चाटेगा वाटेगा नहीं, किसी के मुंह नहीं लगेगा, किसी को मुंह नहीं लगाता है। मतलब बाबू सोना है, मेरा बच्चा है, जिगर का टुकड़ा है। और जब से मेरा लाइफ में आया है ना, बहुत सारा चेंज हुआ है। मतलब एक नेगेटिव वाइब नहीं होता है, लाइक नेगेटिव एनर्जी। एक्चुअली रात में अभी मैं वॉइस ओवर दे रही हूँ तो मैं आप लोगों को उतना आ, बोल नहीं पाऊँगी, बट आप लोग समझ जाओ नेगेटिव एनर्जी, ओके।
तो प्रॉब्लम थी कुछ जिसकी वजह से सो नहीं पाती थी, बहुत सारी चीज़ थी और वो बचपन से ही थी, ठीक है। तब मम्मी पापा ने उतना केयर नहीं दिया जैसा हो, मतलब केयर ही नहीं दिया। तो बड़ी होती गई, प्रॉब्लम बढ़ती गई। एंड मेरा जो बेस्ट फ्रेंड है उसको मैंने एक चीज़ एक बार बोला था कि ऐसा ऐसा बातें हैं। तो हॉस्टल में थी तब, छोटी थी, वो भी छोटा था। फिर हॉस्टल से फिर पीजी में गई। जब पीजी से जब मैं शिफ्ट हुई फ्लैट में, तब उसने क्या किया, एक महीने बाद उसने मेरे लिए छोटू सा बाबू लेके आ गया, वो है टाइसन। और इतना सा था, मैं डॉग से बहुत डरती थी। मैं तो अपने बेड पे चढ़ गई कि तू क्या लेके आया, तो बोले तेरे लिए है, तू अकेला रहती है तो ये तुझे मतलब प्रोटेक्ट करेगा। और देखते ही देखते पाँच साल बीत गई और टाइसन अब पाँच साल का एक्चुअली होने वाला है। और टाइसन का मैं मम्मा बन गई। उसके बाद टॉम बाबू आया, टॉम बाबू को मैं मम्मा बन गई। तो ये रहा मेरा छोटू सा फैमिली जिसमें हम तीनों हैं और हम तीनों एक दूसरे से अनकंडीशनल प्यार करते हैं। और ये दोनों बच्चा मेरे को बहुत प्यार करते हैं, बहुत मानता है। और यही तो लोग हैं जिसको मैं ऑफिस से आने के बाद खुश देखती हूँ, हेल्दी देखती हूँ, अच्छा देखती हूँ, तो मुझे और अच्छा लगता है कि मैं और अच्छे से काम करूँ और इन लोगों को और अच्छे लाइफ दूँ, अच्छे से इन लोगों को टेक केयर करूँ। दैट्स इट, मेरा यही मोटिव होता है। पंद्रह सोलह दिन से मैंने आयुर्वेदिक बुक्स पढ़ना शुरू किया है। आयुर्वेदिक तरीके से खाना खाना, उठना बैठना, स्किन केयर करना, हर एक चीज़ जब मैं पूरी तरीके से हर एक चीज़ सब फॉलो करने लगूंगी, सीख जाऊंगी, उसके बाद भी आप लोगों के साथ में रूटीन भी SHARE करूंगी, ताकि मेरे साथ साथ आप लोग भी आयुर्वेदिक के साथ कनेक्ट रह सको। हर सैटरडे मेरा जुम्बा क्लास रहता है और जुम्बा क्लास में बहुत मस्ती होता है, बहुत मज़े करते हैं हम लोग। मैंने ब्रेक लिया था मैंने पानी पीने के लिए, फिर मैंने थोड़ा सा क्लिप शूट किया ताकि मैं वीडियो में ऐड कर सकूं। और मेरा वर्कआउट डन हो चुका है। सुबह सुबह वर्कआउट हो जाता है तो ऐसा लगता है कि हाँ मैंने अपने लिए कुछ कर लिया। पूरा दिन बहुत ज़्यादा लाइट फील होता है, एनर्जेटिक फील होता है और बहुत हैप्पी भी रहती हूँ मैं। So now I am happy. Gym से आने के बाद बहुत भूख लगी थी, पर मेरे पास ब्रेड नहीं था, इसलिए स्विगी मार्ट से मैंने कुछ सामान भी ऑर्डर दे दिया। तो मैंने कॉफ़ी भी ऑर्डर दे दिया था, ख़त्म हो गया था। और वनीला फ्लेवर का कॉफ़ी मुझे बहुत पसंद है, क्योंकि यूट्यूब का जब वीडियो एडिटिंग करते हैं ना तो पूरा रात जगना होता है, तो कॉफ़ी की ज़रूरत पड़ती है। मुझे ग्रीन थाई करी बनाना था, इसलिए मैंने बेसल यहाँ पे ऑर्डर दिया। इसका ना फ्लेवर एरोमा इतना रिफ्रेशिंग लगता है, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, इसलिए मैंने इसको भी ऐड करूँगी। और ग्रीन करी में ना ये डलता ही डलता है।
और ये जो मल्टीग्रेन जीरो मैदा वाला जो ब्रेड देख रहे हो ना, ये मैं बहुत टाइम से खा रही हूँ, बहुत अच्छा भी है। और जहाँ पे मैं अपने हार्मोनल चेकअप के लिए जाती हूँ, पीसीओडी का ब्लड टेस्ट वगैरह के लिए, वो डॉक्टर को मैंने पूछा था, मैंने एक्चुअली फ़ोटो दिखा था तो उन्होंने बोला था हाँ खा सकते हो, ये अच्छा है। एक्चुअली डॉक्टर कभी आपको बोलेगा नहीं कि तुम ये मत खाओ वो मत खाओ, पर मैं क्या है ना पीछे पड़ जाती हूँ हाथ धो के कि सर ये खा सकते हैं ना, ये खा सकते हैं ना, तो फिर पूछ पूछ के पूछ पूछ के मैं चीज़ें का लिस्ट बना लेती हूँ कि डॉक्टर मुझे क्या क्या चीज़ खाने बोल रहा है, तो उसी से भी मेरा बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाता है डाइट में, क्योंकि मुझे डॉक्टर का भी यहाँ पे परमिशन मिल जाता है। सो, यहाँ पे मैंने एवोकाडो टोस्ट बना लिया है और मेरा रेड जूस, ये होता है हेल्दी ब्रेकफास्ट। gym करने के बाद आपका जो डाइट है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैंने SHARE ऑलरेडी किया है आप लोगों के साथ। और एवोकाडो अभी मैंने अपना डाइट पे अच्छा खासा इंक्लूड करके रखा है। जैसे कि बाहर जाके खाने का मेरा आदत नहीं है तो बाहर में उतना पैसा मेरा खर्चा नहीं होता है, इसलिए मैं घर पे ही अच्छा चीज़ मंगवाती हूँ, खाती हूँ। और अच्छा चीज़ खाते हैं तो बॉडी में भी वो रिफ्लेक्ट होता है, बॉडी में जब वो सारे चीज़ दिखता है ना, कॉन्फिडेंस भी आता है, अच्छा लगता है। और ख़ुद से प्यार करना तो मेरा फर्स्ट प्रायोरिटी है, because I love myself. और दो चार बार अगर कान के पीछे मैं हाथ घुमा लेती तो पक्का मैं सेंचुरी कर लेती। पता नहीं क्यों इंडियन आउटफिट पहनती हूँ तो ये सारे हरकतें मेरे से हो जाता है। और मैंने जो उस दिन तनिष से जो छोटू सा जो कान का लेके आई थी पियर्सिंग जहाँ पे मैंने करवाया है, वो मैंने पहन लिया है और अच्छा भी लग रहा है। सो, मैं यहाँ पे इतना रेडी सेडी होके जा रही हूँ घूमी घूमी करने। मैं कैसी लग रही हूँ कमेंट करके ज़रूर बताना। और ये रहा मेरा फुल आउटफिट लुक। मैंने पहना है चिकनकारी सूट, बहुत ही लाइट वेट है और मुझे चिकनकारी सूट बहुत ज़्यादा पसंद है तो मैंने पहन लिया। और हाँ, मुझे दिव्या ने बोला था कि न्यूड मेकअप लुक दिखाने के लिए, पर मुझे ना उतना अच्छे से मेकअप नहीं आता, जैसे मेरा दिख रहे हो ना ऐसे ही मैं सिंपल से मेकअप करती हूँ। और आपको अगर फिर भी चाहिए होगा तो मुझे बता देना, मैं ट्राई ज़रूर करूँगी। अब चलो चलते हैं। सो गाइस, जब तक डेस्टिनेशन में नहीं पहुंचते तब तक हार्ट टू हार्ट कुछ कॉन्वर्सेशन कर लेते हैं। तो आप लोग बहुत पूछते हो ना कि मेरा काम क्या है, मैं क्या जॉब करती हूँ। ऑफ कोर्स मैं सब कुछ बताऊंगी, बट जब सही वक्त आएगा तब बताऊंगी। और किसी सिस्टर ने मेरा पर्सनल लाइफ के बारे में कुछ पूछा था, तो डियर सिस्टर, मैं अपना पर्सनल लाइफ और अपना फैमिली सोशल मीडिया में लेके नहीं आऊँगी। सोशल मीडिया में मेरा जो काम है उससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन होगा मैं आंसर करूँगी। और एक सिस्टर ने मुझे कमेंट किया था, वो थोड़ी डीमोटिवेट है, डिप्रेशन में है, बट मेरा एक ब्लॉग देख के उनको बहुत अच्छा लगा, इन उसका दिल को टच किया और वो बहुत ज़्यादा मोटिवेट हुई है। वो भी काम करना चाहती है। ऑफकोर्स अगर आप काम करना चाहते हो तो काम करो, मैं आपके साथ हूँ, मैं आपको मोटिवेट करूँगी। आपका जो भी क्वालिफिकेशन है, जो भी एडुकेशन है, जिस फील्ड में आपको वर्क करना है वहाँ पे आप अच्छे से सीवी बनाओ और आप अच्छे से कोई जॉब करो। और एक चीज़ आप सोशल मीडिया के बारे में पूछे थे, तो देखो बाबा, मैं सोशल मीडिया में ज़्यादा कुछ जानती नहीं हूँ। एक साल हुआ है मैं सोशल मीडिया में ज्वाइन हुई हूँ। येस गाइज, मैं पहले से सोशल मीडिया में नहीं थी क्योंकि मेरा पूरा फोकस मेरा काम था, मेरा पढ़ाई था, मुझे लाइफ में कुछ करना था। आज मैं गाड़ी चला के जो घूम रही हूँ तो सोशल मीडिया में सड़क में नाच के नहीं कुछ कर रही हूँ। मैंने बहुत मेहनत किया है यहाँ तक पहुँचने के लिए। मेरा जो फर्स्ट मोबाइल है ना, वो भी मेरा पैसे से है। मेरे पापा ने मुझे मोबाइल भी कभी नहीं दिलाया। ऐसा नहीं कि वो दे नहीं सकते थे, पर उन्होंने मुझे कभी भी स्पॉइल नहीं किया है पैसा दिखा के कि हाँ बेटा हम लोग के पास है तुम ये करो, कभी भी नहीं। तो आज जो डिसिप्लिन है, कहीं ना कहीं मेरा घर वालों का एक रिस्ट्रिक्शन था, तभी मैं इतना सारे चीज़ इतना कम उम्र में मैं अचीव कर पाई। And I proud myself कि मैंने इतना सब कुछ कर पाई। तो आप लोगों को भी मैं एक ही चीज़ बोलूँगी, सोशल मीडिया बहुत अच्छी बात है, बट अपने पढ़ाई पे ध्यान दो और वो काम करो जिससे आपको इज्जत मिले। देखो पैसा तो आप कुछ भी करके कमा लोगे, सड़क पे नाच के भी पैसा लोग कमा रहे हैं, तो क्या उसमें बहुत ज़्यादा इज्जत है, लोग बहुत अच्छे नज़र से देखते नहीं। कुछ ऐसा काम करो सोशल मीडिया में कि लोगों को हेल्प कर पाओ, लोग तुमको माने, रिस्पेक्ट करे, प्यार करे, साथ ही साथ में पैसा भी कमाओ, साथ ही साथ में लोगों को मोटिवेट भी करो। अगर सोशल मीडिया में इस टाइप का कुछ काम करना चाहते हो तो कर सकते हो। मेरा लाइफ का एक रूल है कि जो भी काम करो हंड्रेड परसेंट दो, इज्जत के साथ करो और नियत साफ रखो, दैट्स इट. सो मेरी प्यारी बहनों, मैं आ गई हूँ इको पार्क। आज जो मेरी बहनें Kolkata से नहीं है, मैं उनको बता दूँ, Eco Park Kolkata का बहुत ही फेमस एक पार्क है और बहुत ही अच्छा लगता है मुझे यहाँ पे आना, टाइम स्पेंड करना। तो यहाँ पे आने के बाद मुझे लग गई भूख और मैं खा रही हूँ खाना, और खाना में होगा फिश, जो मेरा हर जगह पे होता है। क्या करूँ, मैं बहुत बड़ी फ़िश लवर हूँ। यम्मी यम्मी खाना है, पीछे टावर है, मैं हूँ, खुला आसमान है, ठंडी ठंडी हवाएं चल रही है, पूरा तरफ पूरा नेचर से घिरा हुआ है। और क्या चाहिए, मुझे बहुत पसंद है खुला खुला प्लेस में खाना खाने में। और खाना अगर देसी टाइप हो, जैसे कि मेरा वाइब मैच करे, तब तो वाह वाह क्या कहने हैं। मैं हमेशा वही मेनू चूज़ करती हूँ जो मेरा पेट के लिए अच्छा हो, क्योंकि मैं बाहर में कुछ भी अगर ऐसे उटपटांग से खा लूँगी तो मेरा पेट दूसरा दिन ख़राब हो जाता है। एंड डाइट को ध्यान पे रखते हुए मैंने फ़िश एंड यहाँ पे मैंने दाल, सैलेड और चावल ऑर्डर दिया, जो कि हेल्दी भी है, टेस्टी भी है और यही मेरा डिनर भी है। लाइफ को अगर खुशी खुशी जीना है तो बचपना को कभी किल मत करना, चाहे आप सत्तर अस्सी साल के क्यों ना हो जाओ, पर हमेशा बचपना जो है आपके अंदर होना चाहिए। और लाइफ में हमेशा काम या फिर टेंशन या फिर रिस्पॉन्सिबिलिटी, हर एक चीज़ ठीक है, बट बैलेंस बना के चलना है। अगर आप बैलेंस बना के चलोगे तो आप खुश रहोगे। जब आप खुद खुश रहोगे तो आसपास में जितने सारे आपसे जुड़े हुए लोग हैं ना, सबको खुश रख पाओगे। आप हेल्दी रहोगे तो उन सबको हेल्दी रख पाओगे। और सबसे इम्पॉर्टेंट, आप खुद अपने आप को प्यार करोगे तभी ना आप किसी दूसरे को प्यार दे सकते हो या फिर कर सकते हो, क्योंकि प्यार वाला फीलिंग तभी ना आपके अंदर आएगा। एज ए सिस्टर मैं हर एक गर्ल्स को एक ही चीज़ बोलूँगी कि अपना कंधा इतना स्ट्रांग बना लो कि किसी की भी ज़रूरत ना पड़े। ऐसा नहीं है कि रिश्ते ना रहे, हर एक रिश्ता रहेगा, पर क्यों हमेशा लड़कियों को अपने बाप का कंधा, भाई का कंधा, हस्बैंड का कंधा या फिर बॉयफ्रेंड का कंधा चाहिए? क्यों भाई, खुद का कंधा स्ट्रांग नहीं कर सकते हो? आप कभी टूटोगे, गिरोगे, पड़ोगे, रोओगे, रो ना, खुद तक वो बातें रखो, किसी दूसरों को क्यों अपना वीकनेस दिखाना है ताकि वो मजाक उड़ाए या फिर आपका वीकनेस का फ़ायदा उठाए। हमेशा अपने बात अपने तक ही रखो, चाहे वो हैप्पीनेस हो, सैडनेस हो, व्हाटएवर कुछ भी हो। एंड एक चीज़ याद रखना, सोशल मीडिया में जो चीज़ें फैंसी लगती है वो रियलिटी में नहीं होते। कंपेयर तो कभी भी मत करना, आपकी लाइफ जो है ना बहुत बेटर है। और हमेशा अपने से ऊपर वाले को मत देखो, अपने से नीचे वाले को देखो, नीचे झांको। नीचे झांकोगे तो आप ऊपर वाले को शुक्रगुजार रहोगे। और हफ्ते में एक दिन अपने आप को ट्रीट देना सीखो, अपने आप को पैम्पर करना सीखो।
लाइफ में हमेशा ग्रैटिट्यूड रखो, एक अच्छा इंसान बनो और किसी के साथ भी कंपटीशन मत करो, क्योंकि हर एक इंसान ना अपना किस्मत लेके दुनिया में आया है। तो आप अपना कर्म करो, फल देने वाला ऊपर वाला है। Eco Park ना बहुत बड़ा पार्क है और यहाँ पे विंटर में डे टाइम पे इतना अच्छा लगता है। मैं आप लोगों को भी लेके आऊँगी जब विंटर के टाइम पे इतना सारा फ्लावर दिखता है, इतना वेल मेंटेनेंस दिखता है। आप लोगों को मैं दिखाऊंगी, खुश हो जाओगे आप लोग। आप लोगों को मैं पक्का दिखाऊंगी। विंटर के टाइम पे एक बार आएंगे, ऐसे ही ब्लॉग बनाऊंगी मैं, अच्छे से बनाऊंगी डे के टाइम पे आके। और वैसे तो मैं शाम के टाइम पे ही आती हूँ, डिनर करती हूँ, खाती पीती हूँ। वैसे लाइट वाइट चलता है, थोड़ा सा अच्छा लगता है, हवाएं चलती है, क्योंकि सामने झील है ना इतना बड़ा, तो वो दिखने में अच्छा लगता है। मुझे पूरा अपना गांव वाला वाइब्स लगता है। मैं बहुत सिंपल हूँ यार, मुझे ये सारे चीज़ में मैं बहुत खुश हो जाती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और ना मेंटली एक होता है ना मतलब सुकून, वो मुझे मिलता है। तो बस अब चलो घर के तरफ चलते हैं। मेरी सारी सिस्टर को दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह पाक आप सबको बहुत खुश रखे, बहुत कामयाबी दे, एक हेल्दी लाइफ दे। आप लोग मुझे कमेंट करके इतना मोटिवेट करते हो, प्यार देते हो। मैं ना एक टाइम पे सोचती थी कि मेरी भी एक सच्चा वाला एकदम गर्लफ्रेंड हो, बहन वाली, और यहाँ पे देखो एक मांगती थी, अल्लाह पाक ने मुझे इतना सारा दे दिया। तो फिर से एक बार थैंक यू सो मच। और आज का ब्लॉग आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। आई होप आप लोगों को भी अच्छा लगा होगा, आप लोगों ने भी मेरे साथ मेरा वीकेंड एंजॉय किया होगा। तो चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। खुश रहो, अच्छे रहो, हेल्दी रहो। Bye, take care, love you all.